बाद जलेंस्की के काउंटर अटाक की जलेंस्की ने समले की तारीक तै कर ली है लेकिन अब उन्होंने कोड वर्ड में बात करने का ओडर जारी कर दिया है ताकि पुतिन को इस काउंटर अटाक के बारे में जरा भी भनक न लगे हाला कि जेलिंस्की के एक विडियो ने यूक्रेन का पूरा प्लान लीक कर दिया है जेलिंस्की ने अपनी फॉज को चुप रहने के लिए कहा है अब बहुत खामोश रहना है ऐसा तोप के गूले दागने वालों को कहा गया है आवाज नहीं करनी है यूक्रेन के स्नाइपर्स को बहुत चुप चाप हमले के लिए कहा गया है बक्तरबंद फोर्स को मैसेज है साइलेंट अटैक का वक्त आ गया है चुक कर हमला करने वाले स्नाइपर कमांडो भी सर्प्राइज देने को तयार है रूस और यूक्रेन के मोर्चे पर निगरानी करने वाले सैनिक हों या फिर रूस की बक्तरबंद गाड़ियों पर हमले करने वाले कमांडों और फिर 49 सेकंड के इस वीडियो में आखर में दिखाया जाता है दो एफ सिक्स्टीन फाइटर जेट ताकि पुतिन के दिल में इस लड़ाकों इमान का खौफ बैठ जाए В чітах вона в містах, вона в житті, а коли зневажають і життя, і людей, і найбільш вагомі для культури міста बुदे चिल की प्रोगरश प्रोगरश ड्ले रुस्या जेलिंस्की का खामोशी से भरा काउंटर अटैक वाला प्लैन पूरी तरह तयार है जेलिंस्की ने बहुत जोर दे कर कहा है इस बार हमला ऐसे चुपचाब तरीके से किया जाए कि रुस्की फौज की छूले हिल जाए फिर बख्मूत भी आजाद हो, लुहांस्क भी आजाद हो, टोनेक्स भी चुडा लिया जाए और मारियो पूल से भी रुस्का कब्जा हटा दिया जाए जेलेंस्की इस मौके को युक्रेण युद्ध का सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट बनाना चाहते हैं लेकिन ऐसा कैसे होगा? रुस इस युद्ध में बहुत आगे बढ़ चुका है युक्रेण का पूरीवी हिस्सा करीब करीब पूरी तरह रुस के खबजे में और जेलेंस्की के पास इतनी ताकत नहीं कि वो वहाँ पुतिन की जड़ों को हिला सके लेकिन जेलेंस्की का होसला साथवे आसमान पर है और इस बार उनका इरादा मौसको को पूरी तरह हिला देने का है पूरुस की जड़ों को खोद देने का है पुतिन के होव को मिट्टी में मिला देने का एरादा तो जेलिंस्की 24 गंटे रखते रहते हैं За свою історію Київ бачив різні підлості від загарбників, пережив їх усіх, переживе і решистів. Жодного із них тут не буде. Київ та всі наші міста, вся наша Україна поставить крапку в історії московської деспотії, яка дуже довго і дуже різним народам несла поневолення काउंटर अटैक के लिए जेलिंस्की ने तारीख तै नहीं किये, बस बता दिया है कि पुतिन की फौज पर जवाबी हमला बहुत ही खामोशी से होगा ऐसा हमला जिसका ऐलान जेलिंस्की नहीं बलकि यूकरेन की फौज के धमाके करेंगे सवाल है कि क्या पुतिन इसके बारे में जानते है क्या पुतिन की फौज जेलिंस्की के काउंटर अटैक को रोख पाएगी क्या जेलिंस्की खेर्षान वाली काम्याबी दोहरा पाएंगे और अगर ऐसा हुआ तो क्या पुतिन बखमूत के साथ मारियोपूल और मेलिटोपूल जैसे जीते हुए शहरों को खो देंगे पुतिन के पास जवाब अगर है तो इसके बारे में वो अभी नहीं बताएंगे कि चुनोती के तोर परी उक्रेइन की पोज बहुत ज्यादा अक्टिव हो गई है आप जैलिंस्की के डिप्टी डिफेंस मिनिस्टर हैना की बात को समझी है आप को जैलिंस्की के एरादे पता चल जाएंगे जैलिंस्की अभी दो दिशाओं में हमला करना चाहते वो पूर बे रूज की वोज पर बड़ा अटाक करने की तयारी कर रहे है वो दक्षन में भी बनाये गए रूज के फौजी अट्डों को तभा करने की तयारी कर रहे है लेहाजा उनके टार्गेट पर पूर पर दक्षन दिशा है जेलेंस्की ते अपने वीडियो में F-16 लडाव को विमान भी दिखाए है ये वो फाइटर जेट है जो उनको देने का वादा तो किया गया है उनके पाइलेट्स को ट्रेनिंग भी दी जा रही है लेकिन ये विमान उनको मिलेंगे या नहीं इस पर सस्पेंस बरकरार है हाला कि पुतिन को डराने वाले वीडियो में F-16 का होना ये बताता है कि बाइडन और जेलेंस्की के बीच इस फाइटर जेट को लेकर पैसला फाइनल हो चुका है जेलेंस्की को फाइटर देर से ही सही लेकिन जरूर मिलेगा पहले ऐसा नहीं था क्योंकि 3 मई को ग्रेमलिन पर ड्रोन अटैक के बाद जेलेंस्की को लेकर अमेरिका का भुरोसा काफी कम हुआ लेकिन जेलेंस्की जब जापान में G7 बैठक के दौरान जो बाइडन से मिले और साथ में यॉरप ने भी जिद की तो बाइडन पिघल गए बाइडन ने जेलेंस्की से कहा कि कसम खाओ कि रूस पर अटैक नहीं करोगे जेलेंस्की इस बात के लिए राजी हुए और अब युक्रेन के लिए F-16 का रास्ता खुल गया जेलेंस्की बहुत खुश है क्योंकि रूस के हवाई हमलों ने इस वक्त युक्रेन की कमर तोड़ कर रख दी है कोई दिन ऐसा नहीं होता जब युक्रेन पर हवाई हमला ना हो आस्मान से कोई बम न गिराय जाए रूस के फाइटर जेट युक्रेन के आसमान में घुलम खुला तबाही मचा रहे है और इसी वज़ा से जेलेंस्की लगातार खुद को बेबस महसूस करते रहे और उनकी मांग F-16 जैसे खतरनाक फाइटर जेट पर कायम रही लेकिन पुतिन और बाइडन कैम के बीच हुई बातचीत में खत्रा बता दिया गया है कि F-16 की वज़ा से विश्वत की नौबत आ सकती है F-16 आया तो जाहिर है ये काउंटर अटैक में सबसे बड़ी पूमिकादा करेगा जेलिंस्की का काउंटर अटैक जब भी शुरू होगा तो लंबा चलेगा तब अतियार गोदाम लगातार भरे रहने चाहिए विमानों के साथ सैनिको की कमी नहीं होनी चाहिए जेलिंस्की पर इस वक्त डॉलर की बारिश हो रही है और दॉलत की ये बरसात पूरी धुमिया देख रही है पैसों की बारिश और हत्यारों की बारिश जेलिंस्की का होसला बुलंद है यही वजाहे कि जेलिंस्की इस वक्त मॉस्को पर ड्रोन से हमले कर रहे हैं जेलिंस्की ने बख्मूत का मोर्चा भी समाला हुआ है और अब आए दिन नए नए ट्रेलर रिलीस करके वो पुतिन के साथ वीडियो वीडियो वाला माइंड गेम भी खेल रहे हैं इससे पहले जेलिंस्की ने माई के आखर में भी एक ट्रेलर रिलीस किया था इसमें भी बहुत जोच दिखा जेलिंस्की की फौज ने इस वीडियो में भी रूस को खत्म करने की कसम खाई इस एक मिनट के वीडियो में जेलिंस्की ने अमेरिका से मिली M777 तूप से लेकर हाई मार्स के रॉकेट हमले दिखाए जेलिंस्की ने बहुत ही घातक माने जाने वाले स्नाइपर अटाक से लेकर जर्मनी से मिले बहुत ही खास लेपर्ट टैंक की बंबारी भी दिखाई इस वीडियो में जेलिंस्की का कमांडर तो हुबहु कादिरफ की तरह नजर आया सवाल उठा कि क्या ये जेलिंस्की का कादिरफ है इस कमांडर का नाम इसकी पहचान सब कुछ गुप्त रखा गया है जेलंस्की का ये कमांडर हत्यारों की ताकत दिखा कर युक्रेन के नौजावानों को बता रहा है कि देश की फोज को उनकी जरूरत क्यूं है जेलंस्की का ये कमांडर कैसे जोज दिला रहा है बहुत खोर से देखिए देखिए इस कमांडर की बातों को कैसे युक्रेन के सैनिक दोहरा रहे हैं इस कमांडर में ऐसा क्या जादू है कि युक्रेन के फोजी अब अपनी जान की बाजी लगाने के लिए तैयार है ये वो सवाल है जो इस कमांडर की तुलना पुतिन के कादिरफ से कर रहे है युक्रेन की फोज का ये कमांडर बता रहा है कि कैसे रूसकी सेना ने उनके देश पर कितना जुल्म किया है बुचा से लेकर मारियोपूल और बखमूत के हमलों की याद दिलाए जा रही है और फिर बहुत चोश के साथ बदालेने का इरादा ये जेलैंस्की का नहां माइंड गेम है Нехай рука моя буде твердою, щоб привати ворогів Нехай око моє буде ясним, щоб привати ворогів Нехай зброя моя буде справною, щоб привати ворогів Нехай воля моя буде сталь, щоб привати ворогів Україно, рідна земля мати, Господь, Отець наш Небесний, благословіть काउंटर अटैक के बीच जेलिंस्की नए फौजियों की लगातार भरती करना चाहते हैं जेलिंस्की नई फौज बनाना चाहते है जेलिंस्की बखमूत के बाद दूसरे मोर्चे को बचाना चाहते है सवाल है कि आखिर युक्रेन को बार-बार नया वीडियो जारी करने की नौबत क्यों आ रही है इसे जेलिंस्की की नई ताकत समझा जाए या फिर जेलिंस्की की बहुत पड़ी कमजोरी क्योंकि पुतिन तो वीडियो रिलीज करने में नहीं बलकि हमला करने में यकीन रखते हैं और वो वार्निंग तो बिल्कुल नहीं देते हैं